अक्सर देखा गया है कि धर्म आस्था पर विश्वास करने वाले लोग सुभश सांग नियवित रूप से भगवान की पूजा अराथना करते हैं परन्तु उनको अपने द्वारा की गई पूजा का उचित पड़ी नाम नहीं मिल पाता है स्रद्धा और गंभिरता फुर्वत पूजा उपसना के बावजोद भी वेक्ति कुष्वर के गिर्पा प्राप्त नहीं हो पाती आखिर पूजा पाठ करने के बाद भी ऐसे कौन से कारण है जिसकी वज़े से पूजा सफल नहीं हो रही है आज में आपको जोती सास्त्र के अनुसार पूजा का पूड़ा फल नाम मिलने के पीचे क्या कारण है वो मैं बताने वाले हैं आए जानते हैं इसकी बारे में नमस्कार दोस्तों आप सभी का दर डिवाइन सूर में बहुत बहुत स्वागत बहुती हो यदि आप चैनल के पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक शेयर और सब्स्क्राइब करने बिलकुल लागूदे साथ ही नोडिफिकेशन बेल को अबसे ही प्रेस करने ताकि हमारे आने वाले हर लेटिस्ट वीडियो की जानकारी आप तक तक आदि बहुन सके दोस्तों यदि कोई भी व्यक्ति बिना किसी सलह के कोई भी रत्न धारन करता है तो इसके खारण उसके उपर विप्रित प्रफाव करने लगता है जिसके फल्सरों विधी विधान पुर्वक पूजा करने के बाउजूद भी व्यक्ति को पूजा का पुर्णफल प्राप्त ड़ोध stored करता है या मन में नकारात्माभिचार लाता है तो इसकी आपके घर में वास्तो दोज थो इसकी वज़े से भी आपको पू को आपको आपको नियुकी लावा पित्रे दोज होने की वज़े नहें होता है यदि आपके घर में बनावा पूजा अस्तर दक्षिन पसिम या फिर पसिम दिशा में है तो इसकी वज़े से भी आपको पूजा पार्ट का लाव प्राप्त नहीं हो पाता है जोते सास्तर के अनुसार पूजा करने के दौरान साधक का मुख प्रातह काल पूर्व दिशा की तरफ होनी चाहिए और संध्य के समय पसिम दिशा की तरफ ऐसा होने से आपको सबसे ज़्यादा लाव की प्राप्ति होती है आपका पूजा संपूर्ण होता है यदि ऐसा संब्म ना हो तो भी पूजा करते समय आपका मुख तब पुर्वदिशा की ओर अगर होता है तो भी आपकी पूजा स्विकार की जाती है सास्त्रों में इस बात का भी उलेक किया किया है कि पूजा पाठ हमेशा एकांत अस्थान पर करना चाहिए यदि पूजा की दौरान कोई आपको असपर्ज करता है तो इसकी वज़े से भी आपको पूजा का पूजा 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 पर नहीं मिलता है अगर आप पूजा पाठ कर रहे हो तो आपको इस बात का विशे इस तोर पर धियान रखना होगा कि आप चारपाई पर बैठ कर पूजा ये उपासना ना करें साथ ही नंगे फॉर्ज से पर भी आपको नहीं बैठना चाहिए हमीशा कोई ने कोई आसन आप बिचाएं और इसके बाद उस पर बैठ कर उपासना करें पूजा पाट के लिए आसन पर बैठना अती आविश्चत होता है अगर आपके पास आसन नहीं है तो ऐसी इस्तिती में आप कंबल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं परन्तों आप कभी भी पूजा के दौरान सीधे प्रित्वी के संपर्ग में ना आए सास्त्रों के अनुसार पूजा ये जाब ऐसी जगह पर करना चाहिए जहां पर किसी अन्य व्यक्ति की सीधे तोर पर नजर ना पड़े अनिधा आपकी पूजा निश्कल होती है या वाधित होती है अगर आप पूजा के दौरान मंत्र का जाब कर रहे हैं तो आपको इस बात का धियान रखना होगा कि मंत्र का उचारन आप ठीक धंग से करें मंत्र का सही उचारन यदि नहीं करेंगे तो भी आपको अपनी पूजा का हल नहीं प्राप्त होता है आप पूजा में हमेशा पीले और सफेद रंग के धुलेवे कपरों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिमाल करें ये रंगे आपके ऊपर बहुत ही ज़्यादा सकारात्मकसर देती हैं और इन रंगों के द्वारा के पूजा बहुत ही अच्छी तरीके से सुदार भी के जाती है धर्मास्था पर विश्वास रखने वाले लोग इस्वर्की किर्पा प्राप्त करने के लिए रोजाना पूजा पार्ट करते हैं ताकि उनके जीवन की तमाम पड़े सानिया दूर हो सके और भगवान की किर्पा से धर पड़िवार में धेरों खुशियां आए परन्तों अगले वीडियो में एक नहीं जानकरी के साथ फिर से मिलूंगे तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों